बिना कुकर, बिना झंझट, बहुत ही आसान तरीके से बनाएं चावल की khichiya papad. मेरी गारंटी है अगर इस रेसिपी को फॉलो करेंगे आपसे पापड़ कभी फटेंगे नहीं।
Hello smarties, welcome to Seema smart kitchen.
इस रेसिपी के सभी टिप्स फॉलो करने के बाद आपके khichiya papad भी एकदम परफेक्ट बनेंगे। मोटे तले वाली पैन या कढ़ाई में एक कप चावल का आटा, इसमें ही डाल दीजिए हाफ टी स्पून पापड़ खार। पापड़ खार मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। वन टीस्पून या फिर स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और अब इसमें डाल देना है एक पिंच फिटकरी। फिटकरी को एलम या फिर टूटी भी कहते हैं। इसे थोड़ा सा पीस लीजिए, ये रेडी हो जाएगी। बिल्कुल इतनी ही डालनी है एक कप चावल के आटे में। मिक्स कर लीजिए। मेरा ये कप 150 ग्राम का है और एमएल में 250 एमएल का है। अब इसमें डाल देना है ढाई कप गर्म पानी। पहले एक कप गर्म पानी डालिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसमें लम्स ना हो इस बात का ध्यान रखें। और अब बचा हुआ डेढ़ कप पानी डालकर अच्छे से मिला लीजिए। अगर आप इस तरीके से khichiya papad बनाएंगे, इसमें लम्स भी नहीं होंगे और पापड़ बनाने के बाद जब ये सूख रहे होंगे तब फटेंगे भी नहीं। इसलिए रेसिपी को ध्यान से देखिए, सभी टिप्स फॉलो कीजिए, एकदम परफेक्ट khichiya papad बन जाएंगे। खींचा पापड़ की ये बेसिक रेसिपी है। एक पिंच फिटकरी डालने से पापड़ सफ़ेद बनते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर गैस पर चढ़ाइए, लगातार चलाते हुए कुक कर लीजिए। जैसे ही थोड़ा सा थिक हो जाए आप चलाना बंद कर सकते हैं, बीच-बीच में ही चलाना है, पर स्टार्टिंग में जब तक ये थोड़ा सा थिक नहीं होता है लगातार चलाना है, नहीं तो इसमें लम्स हो सकते हैं। मैं इस पापड़ में हरी मिर्च, तिल और काली मिर्च नहीं डाल रही हूँ, पर अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। अगर आपके पास पापड़ खार नहीं है, one eighth teaspoon baking soda डाल दीजिए, जिसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं। इसे कुक करते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। ये देखिए इस तरह का थिक भी हो गया है और कुक होना शुरू हो गया है। वैसे khichiya papad बनाते समय गर्म पानी से आटा गूंथते हैं, उसके बाद कुकर में रख देते हैं। कुकर में कुक हो जाने के बाद फिर उसका आटा बहुत अच्छे से मैश करते हैं और उसके बाद बनता है khichiya papad. पर जो रेसिपी मैं आज बता रही हूँ बहुत ही आसान है, बेसिक है, हर कोई इसे बना सकता है। एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा।
जब चावल आटा बैटर थोड़ा सा थिक हो जाए तब फ्लेम लो कर दीजिए, नहीं तो ये नीचे से जलने लगेगा। अगर गैस की फ्लेम लो नहीं होती है, नीचे आप तवा रख सकते हैं और उसके बाद इसे बीच-बीच में चलाते हुए कुक करना है। जब बैटर की कंसिस्टेंसी थोड़ी और थिक हो जाए तब डाल दीजिए एक छोटा चम्मच जीरा। जीरे के साथ ही आप डाल सकते हैं हरी मिर्च, तिल, काली मिर्च या फिर लाल मिर्च, जो भी चाहें इस समय ही डाल देना है। अब ढक दीजिए, फ्लेम लो रहने दीजिए। बीच-बीच में चलाते हुए लगभग 20 मिनट तक लो फ्लेम पर कुक कर लीजिए। पहले हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर 5 से 6 मिनट कुक किया, उसके बाद लो फ्लेम पर ही हम 20 मिनट और कुक करेंगे। 1 कप आटा कुक करने में लगभग हमें 25 मिनट लगे हैं। इससे कम समय में कुक करेंगे तो ये कच्चा रह सकता है। फिर भी अगर कच्चा रह जाए तो उसकी क्या ट्रिक है मैं आपको बता रही हूँ। फ्लेम बंद कर दीजिए और एक कॉटन का कपड़ा रख दीजिए, ऊपर से टाइट ढक्कन रख दीजिए और 5 से 10 मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद ओपन कीजिए, थोड़ा ठंडा हो जाएगा। उसके बाद हम लोई बनाएंगे। इस तरह से ढककर रखने से अगर थोड़ा कच्चा रह भी गया है तो ये स्टीम में अपने आप कुक हो जाएगा। हल्का सा हाथों में तेल लगाइए और लोइयां बना लीजिए। सभी लोइयां बनाकर रख लीजिए, उसके बाद पापड़ बनाइए या फिर 4 से 5 लोई बनाते जाइए और पापड़ बनाते जाइए। किसी भी तरह का पापड़ बनाते समय हमेशा रिफाइंड Oil का ही यूज़ करना है। आज मैं पापड़ बेलने के आपको 4 तरीके बता रही हूँ। ये सभी तरीके बहुत ही आसान हैं, आप कोई भी फॉलो कर सकते हैं। एक प्लास्टिक शीट नीचे रखिए, उसके ऊपर रख दीजिए लोई, दूसरी प्लास्टिक शीट रखिए और अब एक बड़ा सा प्लेन भगोना ले लेना है जिसका कि बॉटम एकदम सीधा और प्लेन हो। इससे दबा दीजिए, पापड़ फटाफट फैल जाएंगे, आपको बेलने की भी ज़रूरत नहीं होगी। प्लास्टिक शीट में Oil नहीं लगाना है क्योंकि हमने ऑलरेडी लोई में Oil लगाया हुआ है। दूसरा तरीका है, आप इसके ऊपर कोई भारी वजन रखिए और इसे उठा दीजिए। ये देखिए फटाफट वहीं के वहीं पापड़ बन जाते हैं। और ये है तीसरा तरीका, प्लेट रखिए, इस तरह से दबा दीजिए घुमाते हुए और उठा लीजिए। तीसरा पापड़ भी फटाफट रेडी हो गया है। ऊपर की पॉलीथीन निकालिए, पापड़ रेडी है। सेम तरीके से दूसरा पापड़ बना लीजिए। ये है पापड़ प्रेस, जिसे हम पूरी प्रेस भी कहते हैं। एक पॉलीथीन रखिए, उसके ऊपर रख दीजिए लोई और फिर से ऊपर से पॉलीथीन रखना है और प्रेस कर देना है। कभी भी लोई को थोड़ा सा साइड में ही रखना है, मीन्स अंदर की साइड में रखना है, तभी पापड़ प्रेस से पापड़ गोल बनते हैं, नहीं तो एक साइड से पतले, एक साइड से थोड़े से लंबे बन जाते हैं। और फिर फटाफट निकालते जाइए और दूसरी पॉलीथीन पे इस तरह से सुखाते जाइए।
इसी तरह सभी पापड़ बिना धूप के घर में बना लीजिए। उसके बाद आप इसे धूप में दो दिन तक सुखा लीजिए या फिर जब तक इस तरह के ड्राई ना हो जाए तब तक सुखा लेना है। वाओ, आप देख सकते हैं बिना फटे एकदम परफेक्ट पापड़ रेडी हैं। तेल गरम कीजिए, फ्लेम को मीडियम कर दीजिए और उसके बाद इस तरीके से झारे से पापड़ को दबाते हुए तलते जाइए। अगर आप झारे से पापड़ दबाकर तलेंगे पापड़ एकदम सीधे फ्राई होंगे, गोल गोल नहीं होंगे। और अगर आप पापड़ डाल देते हैं बिना प्रेस किए, बिना दबाए तलते हैं, पापड़ गोल हो जाते हैं या फिर कटोरी का शेप ले लेते हैं। इसी तरह सभी पापड़ तल लेने हैं और अगर आप चाहें तो इस पापड़ को रोस्ट भी कर सकते हैं। माइक्रोवेव में हाई पावर पर इसे एक मिनट में रोस्ट कर सकते हैं या फिर गैस पर भी रोस्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं पापड़ कितने छोटे-छोटे बने थे और तलने के बाद तीन से चार गुना बड़े-बड़े हो गए हैं। मुझे उम्मीद है अगर आप भी मेरे तरीके से बनाएंगे आपसे भी पापड़ एकदम परफेक्ट बनेंगे। चलिए इसे तोड़कर भी देख लेते हैं। वाओ, कितने लाइट बने हैं और बहुत ज़्यादा ऑयल भी सोक नहीं किए हैं। मुझे बहुत सारे व्यूवर्स का कमेंट है कि उनके chawal ke papad या फिर खींचा पापड़ फट जाते हैं। इसका एक ही रीज़न है, अगर आपका बैटर कच्चा रह जाए तभी पापड़ फटते हैं। इसलिए बैटर को प्रॉपर तरीके से कुक कीजिए, कॉटन के कपड़े से ढककर रखिए, फिर उसके ऊपर ढक्कन रखकर 10 से 15 मिनट छोड़ दीजिए। अगर कच्चा रह भी जाता है इस समय स्टीम से कुक हो जाएगा और आपसे चावल का पापड़ एकदम परफेक्ट बनेगा। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.